आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
ताजमहल पर टिकट विंडो बंद होने के बाद पर्यटकों की परेशानी बढ़ गई है। ऑनलाइन टिकट स्कैनिंग के दौरान पर्यटकों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, जिसकी वजह से देश विदेश से आए पर्यटकों को काफी इंतजार करना पड़ता है। ऐसे में एएसआई अधिकारी पर्यटकों को ऑनलाइन न आने का बहाना करके अपना पल्ला झाड़ रहे हैं।
ताजमहल पर टिकट विंडो बंद हो जाने के बाद पर्यटकों की परेशानियाँ बढ़ गई हैं। ताजमहल का दीदार करने आए पर्यटकों को ऑनलाइन टिकट में स्कैनिंग के दौरान काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे में एएसआई द्वारा वाईफाई की सुविधा देने के बावजूद पर्यटकों को ऑनलाइन टिकट के दौरान दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे में देश विदेश से आए पर्यटक इधर उधर भटकने को मजबूर हैं।
इसके लिए हम ये बोल रहे हैं कि हम तो अभी आधा घंटे से ट्राई कर रहे हैं तो स्कैन नहीं हो रहा है। बहुत प्रॉब्लम आ रहा है यहाँ नेट का। यहाँ सुविधा होना चाहिए, अगर यहाँ नेट का सुविधा नहीं है तो फिर यहाँ कैश काउंटर ओपन होना चाहिए। हमें बहुत प्रॉब्लम आ रहा है। नहीं, यहाँ पर तो कोई सुविधा नहीं, हमको कोई कुछ नहीं बोलता है कैसे करना है, कैसे आपको टिकट निकालना है। ये इधर कोई सुविधा नहीं है।
यहाँ बहुत ज़्यादा समस्या है। सबसे पहले तो आपका नेट कनेक्ट नहीं होगा और बाकी जो यहाँ के जो टूर गाइड है वो बोलते हैं हाँ हम लोगों ने करवा रखा है, बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पे। सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम यही आ रही है कि आपका टिकट ही बुक नहीं कर पाओगे आप। और मैं करीब हो गया, मुझे डेढ़ घंटा हो गया ट्राई करते करते। डेढ़ घंटे से मैं यहाँ ट्राई कर रहा हूँ और कुछ नहीं कनेक्ट हो रहा है।
अच्छा यहाँ फ्री वाईफाई की भी सुविधा दे रखी है पर्यटकों के लिए।
बेकार है, बकवास है, बिल्कुल बकवास है, क्योंकि भाई डेढ़ घंटे से ट्राई कर रहा हूँ, मेरा खुद के नेट से कनेक्ट नहीं हो रहा है। यहाँ से किया एएसआई से, उससे कनेक्ट नहीं हो रहा, तो ऐसी सर्विस का क्या फ़ायदा।
हालाँकि ऑनलाइन टिकट के दौरान हो रही परेशानियों को एएसआई अधिकारी पर्यटकों द्वारा ऑनलाइन टिकट न कर पाने का बहाना करके अपना पल्ला झाड़ते हुए नजर आते हैं। ऐसे में एएसआई ने भले ही पर्यटकों को वाईफाई की सुविधा मुहैया करा दी हो, लेकिन उसके बावजूद भी ऑनलाइन टिकट के दौरान हो रही परेशानियों का अभी तक कोई हल नहीं निकाला है। इसी मजबूरी का फायदा उठाकर पर्यटकों से जमकर अवैध वसूली की जाती है, जिस पर कोई प्रशासनिक अधिकारी और न ही पर्यटन पुलिस व एएसआई अधिकारी कोई कठोर कार्रवाई करने को तैयार नहीं है। सी न्यूज के लिए गोपाल शर्मा की रिपोर्ट।